दश्चको एक बार फिर आपका स्वागत है इस करिक्रम में हम बात कर रहे हैं राज रत नामबेटकर जी से और पिछले एपिसोड में जैसा कि उन्होंने बताया था कि किस तरह से वो आर्थिक विवस्था को भारत की मजबूत करना चाहते हैं और जो बहुजन युवा हैं ज जो की जिनकी नौको रही हैं उनके लिए किस तरह से बुरिजगार स्थापित किया जा सकता है क्या उनके प्लान है उन्होंने बताया और ये किस तरह से पूरा होगा इस पर विए च Hari차 चल रही है अज्दाशको आज के इस करिक्रम में हम जानेंगे राज्नतर जी के जो रा पहलों को जोड़कर कारे करने क्या हुशकता है, इस पर हम बात्चीत करेंगे. इस वक्त आप इस चैनल को सब्स्राइब कर लें और अगर हमारा ये कारेकरम आपको पसंद आ रहा है तो इसे शेयर जरूर करें और अब सुधे जलते हैं राज़नीती के पास में जानते हैं वो क्या कहते हैं इस राजनीती के बारे में. मैं खोद राजनीती में रहा हूँ और कई बहुत नस्दीक से मैंने ये राजनीती देखी है. हम लोग जब कैम्पेनिंग के लिए गाओ-गाओ में जाते थे, छोटे-छोटे बस्ती में जाते थे, जैवीम नगर हो, तथागत नगर हो, छोटे-छोटे शिडल कास्ट के लोग जहां पर रहते हैं, वहां पर जाते थे. तब हम लोगों को वहां पर पूछा जाता था, हम लोग जब आते थे, तब हमारे लोग ये कहते थे, मैं नांदेर से, वहां आपसे कंटेस्ट किया था, आप जानते हो, कि अशुक चवान एक सीम रहे चुके थे महारास्ट के, उनके अगेंस्ट में मैं खड़ा था, उस सम हमारे लोग क्या कहते थे, पता है, वो कहते थे कि सर हम आप, आपको ही वोड़ देंगे, लेकिन प्लीज आप हमारे एरिया में मत आया कीजिए, हमारे लोग अशुक चवान जी के स्कूलों के उपर काम करते हैं, कॉलेज के उपर टीचर है, अगर आप हमारे गली में दिख यह बोलकर हम लोगों को नहीं लड़ना होगा, आगे सामने वालें के हाथ में अगर चाकू है, तो हमको चाकू से लड़ना होगा, उसके पास अगर तोफ है, तो हमको तोफ से लड़ना होगा, अब हो क्या रहा है, सामने वाले के पास तोफ है, हम चाकू से, छोटे से चाक पानने बनाई है वही विवस्ता जब हम बनाएंगे तब इनके सामने खड़ा करेंगे अगर इनके एजुकेशन इंस्टिक्यूर्स है शुगर फैक्टरीज है टेक्स्टाइब मिल्स है तो हम लोगों को भी वो सब बनाना होगा और जब हमारे लोग यहां पर काम करेंगे पर हमारा लेवर इनके गुलाम ही करता है और इसलिए अगर इनको वोट नहीं दिया तो हमारे नोकरी आ जाती है और इसलिए इन्होंने अपना वोट बैंक ऐसे बनाया हम इसके उपर कभी सोचते ही नहीं हम सिर्फ बाबा साब का नाम लेना चाहते हैं हम सिर्फ बाबा आपने वोट का अधिकार कैसे दिया यह बताना चाहते हैं और उनको गोडोड कर रखते हैं इमौजनली जण्जोड कर रखते हैं लेकिन उनको हमेशा वोड बंक में अगर कनवर्ट करना हैं तो अपनी शुगर फेक्ट्रिस खड़ी करो, अपने टेक्स्टाइल में खड़े करो, अपने पेपर फेक्ट्रिस खड़ी करो, ये तुम्हारा वोड बैंक हो सकता है, शरत पवार इसी तरह से वोड बैंक बढ़ाता है, तो ये काम हम कम करेंगे, आज अगर हम चाहे तो ये सब खड़ी कर सकते है, लेवर हमारे पास है, हमारे पास हमारे इंजिनियर्स है, हमारे पास हमारा यूमन रिसोर्स है, लेकिन हमारे पास जो नहीं है, वो है विजन, हमारे पास विजन नहीं है, बाबा साब के पास ये कुछ नहीं था, लेकिन बाबा साब के पास विजन था, बावा साब 1930 में इसी मुम्बई में राजगुरा बनाया। जहांपर झोटा सा स्क्वेरी फिट खरीग खरीद नहीं पाते थे। वहां पर 1931 में बावा साब ने राजगुरा की नेयू रखी। आज भी वो राजगुरा दादर में है, हिंदू कॉलनी मी है, सोची बावा साब की इक्रोमिक्स क्या रही होगी, किस तरह से बावा साब ने अर्थवेवस्ता पे काम किया होगा, तब जाकर बावा साब इतना बड़ा काम कर सके, 1946 में बावा साब ने मुंबई के फोर्ड के इलाके में जहां आज हम एक स्क्वेर फीट की जमें खरीद नहीं सकते, बावा साब की चार मंजीला सिधार्द कॉलेज वहाँ पर खड़ी है, उसके पीछे आनन भवन, बुद्द भवन जैसी बिल्डिंग्स वहाँ पर खड़ी ह तो सोचिए बावा साब के अर्थ वेवस्ता के क्या विजन्स रहे होंगे, उसके उपर हम नहीं काम करना चाहते हैं, हम क्या करते हैं, बावा साब को सिर्फ अपने मतलब तक इस्तमाल करते हैं, जितना मेरा मतलब है, अगर मेरा मतलब पॉलिटिकल है, तो सिर्फ बावा सा आपके नाम के आगे लेकर भागते रहते हैं, तो बावा साहब के विजन पर हमको काम करना होगा, आज हमारे पास सिर्फ बावा साहब के फोटोज हैं, सिर्फ बावा साहब के पुतले हैं, बावा साहब के असले विजन पर काम RSS कर रही है, और RSS बावा साहब के विजन पर क पढ़के बाबा साब के राइटिंग स्पीचेस को पढ़के ये विवस्ता हम अपने समाज के लिए कैसे खड़े कर सकते हैं इसके उपर हम लोग ये सोच समझ के लिए सारी प्लानिक करके ये काम कर रहा है हम लोग आने वाले समय में इंडस्ट्रीस में ये बहुत बड़ा का करने जा रहा है को परेटिव सेक्टर में भी हम लोग एंटर कर चुके हैं ये कोपरेटिव से सोसाइटी हम लोग ने रजिस्टर कर ली है अब हमारे युवाओं को और हमको किसी के पास काम मांगने की भीक मांगने की जूरत नहीं है ये आपके लिए रिजर्व हैं जो जितना भी उत्पादन है वह बौदों से लेना अनिवारिय है एक परसंड भी इस्तमाल नहीं हो रहा है क्योंकि हम इंडस्ट्रीज में ही नहीं वहां पर जाई नहीं रहे हम क्या कर रहे हैं बैंकिंग क्लर्क की एक्जाम देते हैं प्रोबिशनरी ओफीसर की एक्जाम देते हैं अब एक्जाम लेकर भी आपको पोस्ट नहीं है और इसलिए यह जो फोर परसंड रिजर्वेशन है इसका भी इस्तमाल किया जाना चाहिए और एक वर्ल प्लैट्फॉर्म पे हमको जाना चाहिए यह सब हम लोग ढून रहा है कि पढ़ाई कर रहा है कई सारे उद वो बिक भी नहीं रहा है आप वो हमें दीजे उसके उपर प्रोसेस करके हम वो इंटरनेशनल प्रैट्फॉर्म में लेकर जाएंगे जितना आपका प्रॉफिट यहाँ पर नहीं हो रहा उतना प्रॉफिट हम भारत के बहार से लेकर आएंगे और आप कह रहे हूं कि मैं कह जिखाओ हम उनको यहाँ पर नोक्रिया देंगे मैंने कहा कि ठीक है नोक्रिया तो दे देऊगे लेकिन वहाँ पर शूरिटी तो है नहीं कि नोक्री चली गई तो फिर से भारत आना पड़ेगा मैंने उनको कहा कि हम अपने ही देश में बैट कर यहां से आपके देश के पर मजबूत करना चाहते हैं हमारे लोग भारत के बाहर जाते हैं वहाँ पर अपनी वेवस्ता उनकी मजबूत है आप यूएस में जाईए यूएस में देखेंगे रवीदासिया कॉम्नेटी जो बाबा साब को मानती है आज वहाँ पर सबसे स्ट्रॉंग है सबसे बलशाल लिखकर वो पूरी यूएस में घुमती है तो हमारी लोग स्ट्रॉंग है वहाँ पर मैंने उनको कहा कि आप तो यहाँ पर स्ट्रॉंग हो गए हमारे पंजाब में बैठे हुए लोगों का क्या हमारे महारास्तर में बैठे हुए लोगों का क्या उनकी वेवस्ता कब स्ट् आने के लिए वर्ल की लोग इंडिया को मदद करने के लिए तयार है हमारे लोगों को मदद करने के लिए तयार है लेकिन हमारे लोग लगे हुए है राजवीती में हमारे लोग बनना चाहते है सरपंच हमारे लोग बनना चाहते है पार्शद नगर सेवत ये बनना चाहते है ठीक है ये भी बनो, ये ये भी करना ही है, हमको सक्ता में भी घुसना ही है, लेकिन जब तक आपकी आर्थिक नाडिया मजबूत नहीं होगी, इस सक्ता में बैट कर जाने वाले लोग भी क्या करेंगे, उनको लिया तो जाएगा, लेकिन हमेशा उनको पोजीशन दी जाएगी पावर नहीं दी जाएगी, आज पावर में सबसे ज़्यादा पावर में शेडूल कास्ट का समाज होना चाहिए, क्यों? क्योंकि इस देश का रास्ट्रपती शेडूल कास्ट से आता है, तो सोचिए जिस समाज का रास्ट्रपती बना है, वो समाज कितना स्ट्रॉम होना च चाहिए और वो पावर आएगी आपके इस सारे काम से आज जैन समाज पोजीशन में नहीं है उनका कोई मिनिस्टर नहीं है लेकिन यही देश का प्रदान मंत्री जैनों के मुनियों के पेर पड़ता है नागा बाबाओं के पेर पड़ता है क्यों क्योंकि उनके पास पावर ह तो यह पावर बाधों के पास होनी चाहिए यह पावर इस देश कुजनों के हाथ में होनी चाहिए और यह पावर कब आएगी जब आप लोग संगठीत होगे और संगठीत कब होगे जब आपकी यह सारी विवस्ता आपके हातों में होगी आपके बच्चों को किसी और के स् कि जरूरत नहीं होगी. जब ये व्यवस्ता आप बनाऊगे इसको समय जाएगा. बाबा साब का एक स्पीच है. बाबा साब खहता है कि एक क्रांती आने के लिए आपको तीन पीडिया देनी होगी. तीन साल में बाबा साब ने विजल्ट तो एक परिवर्तन बाबा साब कर चुके है अब ये परिवर्तन हमको करना है हमको एक ही मिड़ी में ये रिजल्ट नहीं मिलेगा लेकिन दो तीन पिड़ी अगर हम इस एंगल में चले बाबा साब के विचारों पे चले सो साल लगा दिये रैसेस ने सत्ता में आने के लिए हमको दस साल में विजल्ट चाहिए इलेक्शन जब आती है तो देड़ मैंने पहले हमारे प्रचार शुरू हो जाते है सुचे कैसे कार करोगे आप लोग अब यूपी की एलेक्शन आएगी तब एक दो मैंने पहले फिर का सालों तक लगातार काम होना चाहिए और पात सालों तक आप भाशन नहीं करना है पात सालों तक ये काम करना है आपके लोगों को उनके हातों को काम दीजिए और ये काम है कोपरेटिव सेक्टर में जिनके साथ में बात कर रहा हूं वो कहते हैं कि सर अगर आप कोपरेटिव सिक्टर में है लेकिन हमारे लोग वहाँ पर नहीं है शरुत पवार और अच्छी तरह से इन तमाम बातों को रखा है लेकिन होता क्या है कि आपने कहा कि बहुत जरुरी है कि हम आर्थिक व्योस्ता अपनी सुधिर करें और अच्छी तरह से उसको मजबूत करें वहीं आपने कहा कि राजनिती भी आऊशक है क्योंकि उससे एक सत्ता की जो चाबी है वो मिलती है और साथ ही आपने कहा कि लोगों में जागरुकता भी होनी चाहिए अब अगर हम अपने संगटनों को देखें तो अभी हाली में वामन जी से में बात कर रहा था उन्होंने कहा कि मैं समाज क जागरित करने का काम कर रहा हूं और वो जागरन का मेरा काम जारी है वहीं पर अगर हम देखें तो जो हमारी राजनितिक पार्टियां हैं चाहे वो आर्पियाई हो बीएसपी हो तमाम सारी जो पार्टियां हैं वो पार्टियां अपना राजनितिक रोल निभा रही है आप आपने कहा कि हमें आर्थिक शेतर में काम करना चाहिए और आप आर्थिक शेतर में काम कर रहे हैं तो ऐसा क्यों नहीं हो सकता कि यह सारे लोग अपनी भूमिकाएं सुनिश्चित कर लें और अपने अपने शेतर में काम करें जिससे की जो अंतिम जो बेनिफेशरी है जो हमार उतना अच्छा नहीं है, मतलब उसकी साड़ी से मेरी साड़ी ज़्यादा सफेद है, ये जो स्थितियां है, ये क्यों नहीं बदलती, क्या चक्तर है, इसके पीछे क्या गरण है? देखिए, मैं तो हमेशा ये कहता हूँ, कि सभी लोग अपने अपने शित्र में काम कर रहे है, वामन मिश्राम जी काम कर रहे है, मायावती जी पॉलिटिकली बहुजन समाज पार्टी को लीड कर रही है, तो देखिए, जब मैं अपनी एक भूमी का बताना चाहता हूँ, अगर जैसे बीजेपी का एक नारा था, 2014 में, कि उसमें देवेंद्र पनवीस इनको CM कैंडिट की तोर पर वो लोग ले रहे थे, तो उनका एक नारा था, मराठी में मैं कहना चाहूँगा कि राज्यात देवेंद्र आनि केंद्रात नरेंद्र, इस तरह का उनका नारा था, यानि राज्य में देवेंद्र पनवीस होना चाहिए और केंद्र में नरेंद्र मोधी होना चाहिए, अगर ये लोग इस तरह के नारे दे सकते हैं, तो हम अपने नारे क्यों नहीं दे सकते हैं, इसलिए मैंने तब ही एक नारा दिया था, कि राज्य में, यानि महाराष्य म प्रकाश अंबेटकर और केंद्र में मायावती जी इस तरह से भाऊना हम लोगों को रखनी होगी अब होता क्या है अगर मैं यहाँ पर प्रकाश अंबेटकर जी का समर्थन करता हूँ तो ये कंपनसर ही हो जाता है कि मुझे मायवती जी का विरोधी करना है क्यों करना है? हमको मायवती जी भी हमारी है, प्रकाश अंबेडकर जी भी हमारे है अगर यहाँ पर पावर प्रकाश अंबेडकर जी की बढ़ रही है तो हम सभी लोगों को वहाँ पर खड़ा हो जाना चाहिए हमारी वोर्स अलबसंग क्यांख है हम लोग माइनिटी में है लेकिन एक ताकत हमारी है एक ताकत ये है कि हम इकटा जिसके साथ खड़े हो जाते है उसकी सत्ता आ जाती है ये हम लोगों ने देखा हुआ है और इस पावर के उपर हम लोग सत्ता में भागीदारी मांग सकते है और इसलिए मैं ये हमेशा कोशिश करता हूँ कि हमारी वोट बिखरे नहीं हमारी वोट तूटे नहीं हमारे वोट तोडने के लिए कई सारे लोगों को plant किया जाता है अलग-अलग party बनाने के लिए offer किया जाता है मेरे पास भी offer है मेरे को बहुत सारे लोग offer लेके आता है आपको ये वाली RPI बना के देते है वो XYZ बना के देते है आप काम करो इनका कहना ये होता है कि आप जो आपका समारज का percentage है उसको और जाके फोड़ो और इसको divide करो ताकि इनका जो collective power है ये power मत का जो power है वो power इनकी खतम हो जाए इसलिए इनका ये offer रहता है हम लोगों को भी देखना चाहिए अब मैं हमेशे अभी UP की elections आ रही है UP में अब नए नए पाइटिया बन रही है क्यों? क्योंकि मायावती जी का vote bank तोड़ा जाए मैं आप लोगों को कहना चाहूंगा मायावती जी का क्या सही है, क्या गलत है क्या policies गलत हो रही है ये हैं internal वो देख लेंगी लेकिन जब देश का मुद्दा आ रहा है vote का मुद्दा आ रहा है सतापन करने का मुद्दा आ रहा है तब हमारा एक भी vote बिखरना नहीं चाहिए मायावती जी गलत है या नहीं है वो हम आप बाद में देख लेंगे लेकिन इसके जब election का vote आ रहा है election का time आ रहा है वोट देनी की बारी आ रही है तब एक भी vote BSP के अलावा और किसी party का button नहीं दबना चाहिए ये हम लोगों को सुनिश्चित करना होगा क्यूंकि एक भी button अगर किसी और XYZ party का दब गया बहुजन X, बहुजन Y, बहुजन Z ऐसा कुछ भी दम गया तो क्या होगा BSP का जो वोट बैंक है उनको वो तोड़ना है उसमें वो सफल हो जाएंगे और इसलिए नहीं नहीं party आज हमारे limited वोट बैंक को तोड़ने के लिए जो बनाई जाती है इसको हमको देखना होगा एक गठा वोट हमको हमारी party को देना होगा और मैं ये गुमिका इसलिए है क्योंकि जो लोग अपने अपने शेत्र में काम कर रहे है वो उसके expertise है मैं यहां से नहीं बोल सकता कि मायावती जी को ये निर्णई लेना चाहिए मायावती जी को वो निर्णई लेना चाहिए वो CM है चुकी है उनका खुद का intelligence काम करता है तो मैं बहार का आदमी उनको अंदर क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है मैं नहीं कहीं कर सकता इसलिए जो लोग अपने अपने शित्र में काम कर रहे है उनको सब को मिलकर उनको सपोर्ट करना चाहिए वावन मेश्राम जी अगर जागरुपता का काम कर रहे है तो हम लोगों को उनको सपोर्ट करना चाहिए कि हाँ आप हमारा इत्यास लोगों को बता रहे हो लोगों को जागरुद कर रहे हो हम वो solution देने का काम कर रहा है वो answer देने का काम कर रहा है आपको पता चल चुका है कि आप लोग इस देश के साशक थे आपको गुलाम बना दिया गया था अब फिर से गुलाम इसे बहार आकर साशक कैसे बन सकते हो बुद्धा का जो धम है ये धम है धर्म नहीं है बुद्धा का पूरा teaching ये policies के उपर है अपनी प्रगती करना बुद्ध सिखाते है और बुद्धा के समय समराड अशोग का जो कार्यकाल रहा हमारे राजाओं का कार्यकाल रहा भारत सोने की चिडिया कहलाया करता था क्यों? क्योंकि उन policies के उपर हम लोग काम कर रहे थे पूरा world इस देश से संपर्क कर रहा था और देखिए जैसे आज नरेद्रमोदी जी stand ले रहे है वो ही stand आडाई हजार सालों पहले इन ब्रहामणों ने लिया था उन्होंने भारत का संपर्क सभी देशों से तोड़ दिया और इसी देश के लोगों को इसी देश में कैद करके उनकी आर्थिक जो नाडिया थी वो बंद कर दी और यही काम नरेद्रमोदी जी करना चाहते है कि आप भारत के बाहर मच जा पढ़ाई करने के लिए मच जा राज अजतने जी हमारे बीच मौजूद रहेंगे दाशकों अगले एपिसोड में तक आप हमारा इंतजार करें और अगले एपिसोड में हम उनके विचारों को और बेहतर तरीके से जानेंगे और भी उनके क्या क्या विचार है बहुत सारे विचायवी बागी हमारी बाकचित के इस करिकम में और हम आप से अन्रोद करते हैं कि हमारे इस चैनल को सब्स्क्राइब करें और साथ ही हमारा ये कारिकम अगर आपको अच्छा लग रहा है तो इसे दूर दूर तक पहुचाने में हमारा सहयोग करें और अब ये इस कारिकम में आज की बातचीत बस यहीं तक अगले एपिसोड में फिर मुलाकात होगे